Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग मध्य प्रदेश में जो higher school teacher eligibility test का जो एग्ज़ाम होता है उसका ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर 2019 में जो हुआ था उसको डिटेल में सॉल्व करेंगे। जैसे हरियाणा के अंदर एस्टेट होता है, डिफरेंट डिफरेंट जो सेट के एग्ज़ाम होते हैं अपने अपने स्टेट के, उनके नेम अलग अलग होते हैं। उसी तरह से मध्य प्रदेश में ये जो एग्ज़ाम है हायर टीचिंग का स्कूल लेवल पर, ये एग्ज़ाम अब 2 अगस्त को होगा, तो उसी का एक क्वेश्चन पेपर हम सॉल्व करेंगे। इस क्वेश्चन पेपर में 100 क्वेश्चंस हैं, तो हम क्या करेंगे, दो या तीन वीडियोस में इस क्वेश्चन पेपर को कंप्लीट कर लेंगे। और उसके बाद जो डी ट्रिपल एस बी का एग्ज़ाम हुआ था 21 तारीख को, 21 जून को, उस क्वेश्चन पेपर को हम डिटेल में सॉल्व करेंगे। उसके बाद हम यूजीसी नेट का जो रिसेंट एग्ज़ाम अभी हुआ है उसकी जो रिस्पॉन्स शीट आई हुई है उस क्वेश्चन पेपर को भी डिटेल में सॉल्व करेंगे। इससे पहले भी हम डिफरेंट डिफरेंट एग्ज़ाम्स के इकोनॉमिक्स के जो क्वेश्चन पेपर हैं वो सॉल्व कर चुके हैं। आप इकोनॉमिक्स का किसी भी सेट का एग्ज़ाम दो, यूजीसी नेट का दो या डिफरेंट डिफरेंट केवीएस एनवीएस के एग्ज़ाम दो, आपको क्वेश्चंस का जो लेवल है इसी तरह का पूछा जाता है। तो आप जितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं उतना हमारी क्या होती है, इकोनॉमिक्स इंप्रूव होती है। तो अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे, क्वेश्चन समझ आते हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है इकोनॉमिक्स का, हमसे पहले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, हमसे पहले क्वेश्चन में पूछा गया है ओलिगोप्सोनी क्या होती है, मतलब अल्पा क्रेताधिकार क्या होता है। फर्स्ट ऑप्शन में बोला है मार्केट ऑफ टू बायर, कि खरीदने वाले सिर्फ दो ही लोग होते हैं। सेकंड ऑप्शन में बोला गया है नन ऑफ the above, कि कोई भी नहीं खरीदता। थर्ड ऑप्शन में बोला है market of more than two buyer but limited to few, कि एक ऐसी मार्केट जहां पर खरीदने वाले दो से ज़्यादा होते हैं लेकिन वो कुछ ही संख्या में होते हैं। एंड फोर्थ ऑप्शन बोला गया है मार्केट ऑफ मैनी सेलर, जहां पर बेचने वाले अनेकों होते हैं। अब देखिए आपको क्वेश्चन में ही इसका आंसर दिया है। क्वेश्चन क्या है, अल्पा क्रेताधिकार, कि खरीदने वाले कुछ ही लोग होते हैं। तो यहाँ पर option number third, market of more than two buyers but limited to few, कि ऐसी मार्केट जहाँ पर किसी चीज़ को खरीदने वाले दो से तो ज़्यादा होंगे लेकिन उनकी भी संख्या फ्यू रहेगी, कुछ ही रहेगी, कुछ बायर्स का ही पूरी मार्केट पर एकाधिकार है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में है फर्स्ट ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट कब पब्लिश की गई थी? आप लोगों को पता है UNDP, United Nation Development Programme, ये क्या करती है? ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट को पब्लिश करती है और सबसे पहली जो पब्लिश की गई थी वो 1990 में पब्लिश की गई थी और महबूब उल हक जो थे उन्होंने इस रिपोर्ट को पब्लिश किया था। अगर हम बात करें एचडीआई की, उसकी जो रैंकिंग होती है उससे भी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। और इसके जो कितने कंपोनेंट है, इसके तीन कंपोनेंट है एचडीआई के। फर्स्ट होता है हमारे पास education, second life expectancy and third आपका होता है पर कैपिटल इनकम। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि when goods are consume और bought in a whole number, जब आप क्या करते हो, जितनी भी गुड्स आप कंज्यूम करते हो या खरीदते हो वो आपकी होल नंबर में होती है। होल नंबर का मतलब है या तो आप उस गुड्स की एक क्वांटिटी खरीदते हो, दो खरीदते हो, तीन खरीदते हो, आप उस गुड़ को फ्रैक्शन में कंज्यूम नहीं करते। जैसे अगर आप कहो, अगर हम चाय की चीनी की बात करें, चीनी एक ऐसा गुड़ है जिसमें आप क्या करते हो, किसी भी चीज़ को खरीदते टाइम उसको फ्रैक्शन में कंज्यूम कर सकते हो। जैसे आप एक किलो चीनी ले सकते हो, फिर आप क्या कर सकते हो, डेढ़ किलो ले सकते हो। तो आपको यहाँ क्या पता लगा कि आपने जो चीज़ खरीदी वो आपने फ्रैक्शन में खरीद ली, ठीक है। वन के जी के साथ क्या किया आपने, ऐड कर लिया। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि जब गुड्स को कंज्यूम किया जाता है या ख़रीदा जाता है होल नंबर में, तो कंज्यूमर की जो प्रेफरेंस होती है उस प्रेफरेंस को क्या बोला जाता है। फर्स्ट ऑप्शन में बोला है Cobb Douglas preference, second option में बोला है डिस्क्रीट प्रेफरेंस, थर्ड ऑप्शन में बोला है non discrete preference and fourth option में बोला है क्वाजी लीनियर प्रेफरेंस। यहाँ क्वेश्चन में आपको समझ आया कि जब हम किसी भी चीज़ की क्वांटिटी को कंज्यूम करें या ख़रीदे, किस में ख़रीदे, होल नंबर में ख़रीदे, वन टू थ्री आपको एक क्वांटिटी उसकी परचेज करनी पड़ेगी। तो उस टाइम जो कंज्यूमर होता है उसकी जो प्रेफरेंस होती है वो क्या कहलाती है, वो आपकी हमेशा कहलाती है डिस्क्रीट प्रेफरेंस। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आप बात करो यहाँ पर डिस्क्रीट गुड्स क्या होती हैं, अभी आपको मैंने बताया डिस्क्रीट गुड वो गुड होती है जो आप कंज्यूम करते हो एक होल नंबर में, कभी भी आप उनको फ्रैक्शन में कंज्यूम नहीं कर सकते। जैसे आप लगा लो फर्नीचर लगा लो, फ़ोन लगा लो, आप अगर आप फ़ोन खरीदने जाते हो, एक फ़ोन खरीदोगे, दो खरीदोगे, तो यहाँ पर आप फ्रैक्शन में कंज्यूम भी नहीं कर सकते और ख़रीद भी नहीं सक-, सकते। तो यहाँ पर क्या होता है, तो यहाँ पर जो कंज्यूमर की जो प्रेफरेंस होती है वो क्या कहलाती है, डिस्क्रीट प्रेफरेंस कहलाती है। यही चीज़ मैंने आपको बताई और यही चीज़ हमने समझ भी ली।
तो डिस्क्रीट प्रेफरेंस होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? अगले क्वेश्चन में पूछा गया है long run average cost curve जो होता है मॉडर्न थ्योरी में वो कैसा होता है? फर्स्ट ऑप्शन में बोला है यू शेप का होता है, सेकंड ऑप्शन में बोला है एल शेप का होता है, थर्ड ऑप्शन में बोला है वर्टिकल शेप होती है एंड फोर्थ ऑप्शन में बोला है स्कैटर्ड शेप होती है। इसका मतलब कटोरे के आकार का। अब आप लोगों को पता है कि जो हमारा long run average cost curve होता है वो कैसी शेप का होता है, वो आपका एल शेप का होता है। इस तरह से आपका long run average cost curve होता है। यहाँ पर आपका क्या होता है, इकोनॉमीज ऑफ स्केल होती हैं और यहाँ पर आपका इकोनॉमीज ऑफ कांस्टेंट स्केल होती है। मतलब इकोनॉमीज ऑफ स्केल और डिस इकोनॉमीज ऑफ स्केल बराबर होती हैं। और लॉन्ग रन में मॉडर्न थ्योरी ये बताती है आपको कि लॉन्ग रन एवरेज जो आपका कॉस्ट कर्व होता है वो शॉर्ट रन में जो आपकी एवरेज कॉस्ट कर्व होता है उससे क्या बनता है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, अगले क्वेश्चन में आपसे बोला गया है if the isoquant जो आपका है इज एल शेप, आपका आइसोक्वांट की जो शेप है वो कैसी है, अगर आपके आइसोक्वांट की शेप कैसी है, एल शेप है, तो वो क्या कहलाएगा, आप उसको किस नाम से जानोगे। फर्स्ट ऑप्शन में बोला है आपको input output isoquant, second option में आपको बोला है activity iso isoquant, third option में आपको बोला है कन्वेक्स आइसोक्वांट, फोर्थ ऑप्शन में बोला है लीनियर आइसोक्वांट। अब आपको पता है जो आपका क्या होता है परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स, आपको पता है ना, वो भी एल शेप होती है। उसी तरह से जब आपका आइसोक्वांट एल शेप का होता है, इसका मतलब क्या होता है कि जो आपके प्रोडक्शन करने के लिए जो भी आप इनपुट यूज़ कर रहे हो वो क्या है, परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री हैं। ठीक है, जैसे हमारे पास आइसोक्वांट में क्या होता है, प्रोडक्ट प्रोड्यूस करने के लिए एक तरफ आपके पास लेबर होती है, एक तरफ आपके पास कैपिटल होती है। आप दो इनपुट्स का यूज़ करते हो और ये ये दिखाता है कि अगर आपका आइसोक्वांट की शेप एल शेप है तो इसका मतलब ये हुआ कि आप जो इनपुट यूज़ कर रहे हो वो एक दूसरे के परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट है और फर्म उनका एक फिक्स प्रपोर्शन यूज़ करके क्या कर सकती है, प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर सकती है। जैसे कि अगर एक फर्म को एक क्वांटिटी बनानी है तो उसको इतना तो लेबर चाहिए एंड इतनी उसको इतना कैपिटल चाहिए उसको फिक्स अमाउंट में, और इतना ही उसके पास लेबर होना चाहिए, तभी वो एक क्वांटिटी को क्या कर सकती है, प्रोड्यूस कर सकती है। तो आप इसको क्या बोलोगे, अगर आपका आइसोक्वांट एल शेप का है तो हम इसको बोलेंगे input output isoquant. Option number first आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला है if Spearman coefficient of rank correlation is equal to one तब क्या होता है। स्पेयर्समैन ने जो रैंक कोरिलेशन कोफिशिएंट का कॉन्सेप्ट दिया था वहां पर बोला है कि जो रैंक में जो वैल्यू आती है उस कोरिलेशन कोफिशिएंट की वैल्यू आएगी वन। तो आप क्या बताओगे इसका मतलब? तो फर्स्ट स्टेटमेंट बोली गई है कि all the total variation is explain by regression line, कि जो टोटल वेरिएशन होता है पूरे डाटा में उसको आप रिग्रेशन लाइन से एक्सप्लेन करोगे। सेकंड ऑप्शन में बोला है ranking of two variable are totally different, कि जो भी दो वेरिएबल्स की आपने रैंकिंग की है वो बिल्कुल डिफरेंट है। थर्ड ऑप्शन में बोला है ranking of two variable are totally agree, या जो आपने रैंकिंग की है वेरिएबल्स की आप उससे पूरी तरह से एग्री करते हो, इसका मतलब ये है। या फोर्थ ऑप्शन में क्या बोला है, ranking of two variable are partially agree, आप उन दो वेरिएबल्स की रैंकिंग से पार्शियली क्या करते हो, एग्री करते हो। अब आप लोगों को पता है स्पेयर्समैन ने क्या कॉन्सेप्ट दिया था, रैंक कोरिलेशन का जो कॉन्सेप्ट है उन्होंने दिया था। उन्होंने कहा था जो हमारे क्वालिटेटिव वेरिएबल्स होते हैं, जैसे आपको किसी की ब्यूटी चेक करनी है, आपको किसी की इंटेलिजेंसी चेक करनी है, तो आप उस सिचुएशन में रैंक कोरिलेशन को लगाएंगे। और आप लोगों को पता है कि जो रैंक कोरिलेशन होता है उसमें जो वैल्यू होती है वो आपकी क्या रहती है, रैंक कोरिलेशन की वैल्यू आपकी, आपकी माइनस वन से कितनी रहती है, प्लस वन रहती है। अगर आपकी रैंक कोरिलेशन की वैल्यू यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोली है, वन है, तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब हमेशा ये होता है कि जितने भी आपके वेरिएबल्स हैं वो क्या है, आपस में परफेक्टली एसोसिएशन है। एसोसिएशन का मतलब कि उनके बीच में जो रैंकिंग है, जो रिलेशन है वो परफेक्टली पॉजिटिव है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला था कि अगर आपका रैंक कोरिलेशन वन आएगा तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब तो यही हुआ ना कि जो रैंकिंग है दो वेरिएबल्स के बीच में जो रिलेशनशिप है उससे आप पूरी तरह से एग्री करते हैं। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का right answer option number third आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the economist who popularise indifference curve approach, किन किन इकोनॉमिस्ट ने इंडिफरेंस कर्व की जो अप्रोच थी उसको पॉपुलर बनाया था? तो जे आर हिक्स जो थे उन्होंने इंडिफरेंस कर्व की अप्रोच को पॉपुलर किया था, लेकिन इंडिफरेंस कर्व का जो सबसे पहले कॉन्सेप्ट जो है पैरेटो ने दिया था। तो किन्होंने कॉन्सेप्ट दिया था, पैरेटो ने दिया था, लेकिन इसको पॉपुलर करने का काम जे आर हिक्स ने किया था। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, which of the following is describe as a change in saving per unit change in income. अब आपको क्वेश्चन में ये पूछा है कि अगर आपकी सेविंग में चेंज होता है और इनकम में चेंज होता है तो इस कॉन्सेप्ट को आप क्या बोलोगे। तो हम सबको पता है ये कॉन्सेप्ट होता है हमारा मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, which of the among the following is true regard the dead weight loss. अब यहाँ पर ये बोला है कि डेड वेट लॉस के बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। अब आपको अगर आपको सिंपली लैंग्वेज में आपको मैं बताऊं डेड वेट लॉस क्या होता है, एक ऐसा अमाउंट ऑफ ऐसा ऐसा पैसा या ऐसा अमाउंट आपका जो ना तो प्रोड्यूसर के पास जा रहा है ना ही कंज्यूमर को फ़ायदा हो रहा है उससे, और वो क्या हो रहा है ना ना गवर्नमेंट गवर्नमेंट के पास जा रहा है, तो वो चीज़ क्या कहलाती है आपकी डेड वेट लॉस कहलाती है। अब यहाँ पर बोला है डेड वेट लॉस के बारे में क्या स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट ऑप्शन देखिए, it affect only consumer surplus and not the producer surplus, कि ये सिर्फ कंज्यूमर का जो सरप्लस होता है उसको प्रभावित करता है, प्रोड्यूसर पर कोई इम्पैक्ट नहीं डालता। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगली स्टेटमेंट देखिए, it affect only the producer surplus not the consumer surplus, कि ये सिर्फ प्रोड्यूसर सरप्लस को अफेक्ट करता है, कंज्यूमर को नहीं करता। And it affect both consumer and producer surplus, कि ये कंज्यूमर को भी अफेक्ट करता है और प्रोड्यूसर सरप्लस को भी अफेक्ट करता है। अगली स्टेटमेंट है it does not affect the government revenue, कि गवर्नमेंट के जो रिवेन्यू होता है ना उसको ये प्रभावित नहीं करता। अभी मैंने आपको बताया कि एक ऐसा पैसा होता है, एक ऐसी इनकम होती है ना तो प्रोड्यूसर के पास जा रही होती है, ना ही ना ही गवर्नमेंट के पास जाती है और ना ही कंज्यूमर को इससे फ़ायदा होता है। तो ये चीज़ कहलाती है डेडवेट लॉस। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा कि ये प्रोड्यूसर को भी, कंज्यूमर को भी, गवर्नमेंट को भी, सबको अफेक्ट करती है। तो गवर्नमेंट ऑप्शन में है नहीं, तो इसीलिए हम ऑप्शन नंबर थर्ड के साथ जाएंगे। अगर मैं आपको इसका डायग्राम बना के दिखाऊँ ना तो देखो आपको समझ आ जाएगा बहुत अच्छे से। आप देखिए, जब डिमांड कर्व ये है, सप्लाई ये है, दोनों इंटरसेक्शन पॉइंट होते हैं, तब परफेक्ट कंपटीशन की सिचुएशन होती है, कोई डेडवेट लॉस नहीं होता। ठीक है, ये ये सारा हिस्सा प्रोड्यूसर के पास चला जाता है, ये बड़ा ऊपर वाला सारा हिस्सा कंज्यूमर के पास चला जाता है सरप्लस के रूप में, तो कोई डेडवेट लॉस नहीं होता। अगर प्राइस की सीलिंग कर दी जाती है, मान लो एक प्राइस गवर्नमेंट आई उसने तय कर दिया, जैसे ही प्राइस की सीलिंग की जाती है वैसे ही प्राइस चेंज हो जाते हैं, पी से प्राइस पी वन आ जाता है। ऐसी सिचुएशन में कंज्यूमर का जो सरप्लस होता है वो भी घट जाता है, प्रोड्यूसर को जो सरप्लस मिल रहा होता है वो भी घट जाता है और सबका नुकसान होता है, तब डेडवेट लॉस आता है। अब देखिए प्रोड्यूसर का सरप्लस भी घट गया, कंज्यूमर का सरप्लस भी घट गया। अब देखिए ये वाला हिस्सा, ये जो मैं आपको मार्क करके दिखा रही हूँ, ये वाला हिस्सा कंज्यूमर लेके चला जाएगा कंज्यूमर सरप्लस के रूप में। ये वाला हिस्सा जो नीचे वाला हिस्सा है ये प्रोड्यूसर के पास जाएगा, प्रोड्यूसर सरप्लस के रूप में। एंड ये वाला जो है बीच का हिस्सा ये गवर्नमेंट ले जाएगी गवर्नमेंट रिवेन्यू के रूप में। और ये वाला हिस्सा, ये वाला जो हिस्सा है एंड ये वाला जो पार्ट होता है ये आपका डेड वेट लॉस कहलाता है। तो आपको क्या समझ आया कि ये हर किसी को अफेक्ट करता है, ना तो ये कंज्यूमर के पास जाता है, ना ये प्रोड्यूसर के पास जाता है और ना ही गवर्नमेंट के पास जाता है। तो ये हिस्सा आपका डेड वेट लॉस कहलाता है। तो इसीलिए, और ये कब होता है, परफेक्ट कंपटीशन में कभी भी डेड वेट लॉस नहीं होता। जब किसी भी तरीके से गवर्नमेंट मार्केट में एंटर करती है और प्राइस जो सेट होते हैं उसको चेंज करने की कोशिश की जाती है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका option number third right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, which among the following is not not an adverse environmental effect of faulty utilization of water resources. अब इनमें से क्या एक एडवर्स इन्वायरमेंट इफेक्ट नहीं है अगर आप जो दूषित पानी है उसका यूटिलाइज करते हो। ठीक है, आपने क्या किया, जो ख़राब पानी होता है उसका आपने यूज़ किया, पानी ख़राब है और फिर भी उसका इन्वायरमेंट पे क्या है, नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं है। तो इनमें से कौन सा एग्जाम्पल सेट बैठता है? फर्स्ट है adverse environmental effect of big dams, second है सैलिनिटी, थर्ड है destruction of habitat and fourth है subsidence of land due to excessive duplication. अब आप देखिए जब क्या होता है, फर्स्ट ऑप्शन में है लवणता। जब हमारे पास हमारे जो वाटर होता है उसके अंदर ज़्यादा सैनिटेशन बढ़ जाता है, ज़्यादा लवणता बढ़ जाती है, तो हमारे जो जलीय जीव हैं, जो जल में जीव रहते हैं, तो उन पर इन उन जीवों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, उनकी संख्या धीरे धीरे कम हो जाती है जलीय जीवों की जल में, क्योंकि जल के अंदर क्या हो जाती है, ज़्यादा लवणता हो जाती है। तो ये तो नेगेटिव इम्पैक्ट डाल रहा है ना, तो इसीलिए ये ऑप्शन तो हो जाएगा आपका रॉन्ग। सेकंड देखिए, प्राकृतिक निवास का नष्ट होना। अगर इन्वायरमेंट में जो भी जंगल वगैरह हैं, वो जंगली जानवरों के लिए हैं, अगर वो ख़त्म हो जाते हैं तो बहुत सी आप लोगों को पता है जीव जंतुओं की, पेड़ पौधों की बहुत सी प्रजातियाँ जो इकोसिस्टम को बनाए रखने के लिए ज़रूरी हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप कह सकते हो बहुत सी जलीय वनस्पति क्या हो जाएंगी, ख़त्म हो जाएगी। अगर यहाँ पर हम वाटर की बात करें स्पेशली तो बहुत सी जलीय वनस्पति ख़त्म हो जाएंगी, जलीय जीवों पर संकट आ जाएगा, तो ये भी इन्वायरमेंट पर नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है, तो इसलिए ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। एंड अगला क्वेश्चन देखिए, जब ज़्यादा क्या हो जाता है, भूमि धंसने लग जाती है, तो ऐसा क्या होता है, जब जल की सही से निकासी नहीं होती, जल भूमि धंसने लग जाती है, तो उस सिचुएशन में भी क्या होता है, इसका मतलब जैसे आपने देखा होगा जो समरसीबल होता है सबका, कहते हैं ना कि उसका पानी क्या चला गया और नीचे चला गया, ठीक है, ये बोलते हैं ना कि जो समरसीबल है उसका पानी नीचे चला गया, हमें क्या करना पड़ा, मशीन से उस मशीन को समरसीबल वाली और नीचे डलवाना पड़ा। तो उस सिचुएशन में आपने देखा कि जब एक इन्वायरमेंट का एक जो लेवल है वाटर का, उससे भी वो नीचे चला जाता है, इसका मतलब आपने उस रिसोर्सेज का शोषण कर दिया और ये भी कल आने वाली जनरेशन के लिए खतरा है, ये भी इम्पैक्ट डाल रहा है इन्वायरमेंट पर। लेकिन कभी भी अगर बिग डैम्स बनाए जाते हैं, बड़े-बड़े बांध बनाए जाते हैं, तो वो इन्वायरमेंट पर नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं डालेंगे, बल्कि वो तो आपकी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने में, इरिगेशन फैसिलिटी को बढ़ाने में मदद करेंगे। तो इसीलिए यहाँ पर जो एक एडवर्स इन्वायरमेंट इफेक्ट नहीं है वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही आपका है, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, which among the following is not a function of RBI. आपको पता है आरबीआई बैंक को, जो bank of issue, bank of issue मतलब नोट का प्रचलन करने वाला बैंक है, ये बात सही है, ठीक है। बैंक, बैंकों का बैंक है, ये भी बात सही है। Control of foreign exchange rate, foreign exchange rate जो होते हैं फॉरेन मार्केट में ही डिसाइड होते हैं, ना कि उनको हमारा देश का जो आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उसको डिसाइड नहीं कर सकता, ये उसका काम नहीं है। तो इसीलिए ये ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा कि ये फंक्शन आरबीआई का नहीं है, बल्कि बैंक गवर्नमेंट का बैंक होता है, ये बात भी बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, अगले क्वेश्चन में बोला गया है which among the following is not an objective of India tax reform in India post 1991। India का 1991 के बाद जो एलपीजी पॉलिसी लेके आए, जो हम टैक्सेस में रिफॉर्म्स लेकर आए, टैक्स रिफॉर्म पॉलिसी भी आई थी ना, नरसिम्हा राव ने 1991 में दी थी, फिर दोबारा उसका टैक्स का जो रिफॉर्म हुआ 1998 में भी वो दी गई। तो यहाँ पर ये बोला गया है कि कौन सा एक ऑब्जेक्टिव टैक्स रिफॉर्म कमेटी का जो हम कहें तो नहीं है।
फर्स्ट ऑप्शन था कस्टम ड्यूटीज़ को कम किया गया और इंक्रीज़ किए गए एक्सपोर्ट को, ये बात की गई थी। जो टैक्स में रिफॉर्म्स लाए गए थे उसमें हमने क्या कर दिया था, अपने एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के मोटिव से कस्टम ड्यूटीज़ को रिड्यूस किया गया था। तो ये तो हमारा एक ऑब्जेक्टिव था। सेकंड देखिए यहाँ पर है shift from over dependence on indirect tax to direct tax. यहाँ पर ये बोला गया कि हमने क्या कर लिया, हमने एक तरह से शिफ्ट कर लिया हमारी जो डिपेंडेंसी थी ना, कि जो हमारी डिपेंडेंसी इनडायरेक्ट टैक्स पर थी, हम डायरेक्ट टैक्स हमने ज़्यादा लगाने शुरू कर दिए। ये बात भी सही है। हमने अपनी इन इनडायरेक्ट टैक्स से डिपेंडेंसी को क्या किया था, कम कर कर डायरेक्ट टैक्स जिनकी इनकम बढ़ रही थी उन पर ज़्यादा टैक्स लगाए, तो ये भी हमने एक रिफॉर्म किया था। थर्ड ऑप्शन देखिए, शिफ्ट की हमने over dependency on direct tax to indirect tax, ये नहीं किया हमने कि हम जो है प्रत्यक्ष करों को छोड़ दिया हमने और अप्रत्यक्ष करों पर अपनी निर्भरता को बढ़ाया, ये बात बिल्कुल गलत है। हाँ, ये वाला ऑब्जेक्टिव हमारा जो टैक्स रिफॉर्म्स का बिल्कुल भी नहीं था। Accelerating economic growth and stability, हमने इकोनॉमिक ग्रोथ और स्टेबिलिटी को अचीव करना चाहा था उस टाइम पे, तो ये तीनों चीज़ें option number first, option number second and option number fourth, ये तीनों आपके टैक्स रिफॉर्म्स जो आप 1991 के बाद हुए उनके ऑब्जेक्टिव थे। लेकिन ऑप्शन नंबर थर्ड कि हमने डिपेंडेंसी को शिफ्ट किया डायरेक्ट टैक्स से इनडायरेक्ट टैक्स की तरफ, ये चीज़ गलत है, तो इसीलिए यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, which among the following is not a form of foreign investment. इनमें से क्या फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं है? फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, ये तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है। उसके बाद है इंटर कमर्शियल लोन। इंटर का मतलब होता है कि आप अपने देश के अंदर से ही कमर्शियल तरीके से लोन ले रहे हो, इसका मतलब हुआ ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं है। आपने अपनी कंट्री के अंदर से ही लोन लिया है, वो भी कमर्शियली, ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं है। बाकी आप बाहर से एक्सटर्नल कमर्शियल लोन लोगे, किसी दूसरे देश से लोन लोगे तो ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट होगी। आप इंटर गवर्नमेंटल लोन लोगे, डिफरेंट डिफरेंट गवर्नमेंट जो होती है आपस में लोन ले लेती हैं, ये भी आपका फॉरेन इन्वेस्टमेंट कहा जा सकता है। लेकिन इंटर कमर्शियल लोन आपने अपने देश के अंदर ही कमर्शियली लोन लिए हैं तो ये कभी भी आपका फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं कहा जा सकता। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, which among the following is not an example of shift factor in respective to price demand relationship. Question में ये पूछा गया है कि इनमें से किस एक, चार ऑप्शन है ना आपके पास, इनमें से किस एक ऑप्शन की वजह से आपके डिमांड कर्व में शिफ्ट नहीं आएगा।
समझ गए, नहीं आएगा शिफ्ट। अब आपको यहाँ ये पता होना चाहिए कि डिमांड कर्व में मूवमेंट कब आती है और शिफ्ट कब आता है। अगर आपको ये डिफरेंस क्लियर है, जो आप ट्वेल्थ में डिमांड पढ़ते हैं उसमें हम डिमांड में शिफ्ट भी पढ़ते हैं और डिमांड में मूवमेंट भी पढ़ते हैं। अगर आपको ये चीज़ क्लियर है कि शिफ्ट क्या होता है, मूवमेंट क्या होती है, तो आपको सारे ऑप्शंस पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है। अब देखिए, हमें क्वेश्चन में ये पूछा कि शिफ्ट जो है किसकी वजह से नहीं आएगा, इसका मतलब है वो आपसे एक तरह से मूवमेंट पूछ रहा है। जब जिस गुड्स की बात हो रही है उसी गुड्स का अगर प्राइस कम होता है और उस गुड्स के प्राइस के कम या ज़्यादा होने पर डिमांड चेंज होगी तो वो क्या कहलाएगा आपका, डिमांड में मूवमेंट कहलाएगा। जब आपका उस गुड्स के प्राइस के अलावा, जैसे कंज्यूमर की इनकम चेंज हो गई, उसका टेस्ट चेंज हो जाता है, उसकी प्रेफरेंस चेंज हो जाती है, तब उसकी डिमांड में चेंज आता है, तब शिफ्ट आता है। लेकिन कभी भी जब जिस गुड्स की बात हो रही है अगर उसका प्राइस चेंज होगा तो हमेशा क्या होगा, मूवमेंट होगी, शिफ्ट नहीं होगी। अब आप ऑप्शंस को पढ़िए, यहाँ पर देखिए, decrease in demand for Samsung mobile because of increase in price of Samsung mobile. अब यहाँ पर क्वेश्चन में क्या है कि सैमसंग का जो मोबाइल है ना उसका प्राइस बढ़ गया था, इस वजह से उसकी डिमांड कम हो गई है। अब आपने देखा इससे क्या हुआ, इससे आपका तो सिर्फ डिमांड कर्व में क्या हुआ, पहले प्राइस ये था, सैमसंग की डिमांड इतनी थी, प्राइस बढ़ गया, सैमसंग के फ़ोन की डिमांड घट गई। तो यहाँ पर तो सिर्फ आपका क्या हुआ है, मूवमेंट हुई है, तो ये तो शिफ्ट का रीज़न नहीं है। तो इसीलिए आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही राइट आंसर हो जाएगा। अगला ऑप्शन आप पढ़ लीजिए, इंक्रीज हुई है लग्जरी कार की डिमांड because एक आदमी ने क्या विन कर ली, लॉटरी विन कर ली। अब आप देखिए एक पर्सन की प्राइस में कोई चेंज नहीं हुआ, उसकी इसीलिए डिमांड बढ़ गई एकदम से, शिफ्ट इसलिए आ गया क्योंकि उसने एकदम से क्या किया, लॉटरी जीत ली। उस गुड्स के प्राइस में चेंज ना आने की वजह से जितने अदर फैक्टर्स में चेंज हो रहा है तो उसकी वजह से आपका हमेशा क्या होगा, डिमांड में शिफ्ट होगा। तो इसकी वजह से क्या हुआ है, शिफ्ट हुआ है। थर्ड ऑप्शन देखिए, increase in demand for tea because increase in price of coffee. Coffee का प्राइस बढ़ गया है इसलिए चाय की डिमांड बढ़ी है। तो ये तो आपको पता है कौन सी गुड्स हैं, परफेक्ट क्या होगी आपकी, सब्सिट्यूट गुड है। तो ये भी क्या हो गया, उस गुड्स का प्राइस में चेंज नहीं हुआ, दूसरी गुड्स के प्राइस में चेंज हुआ है। Drop the demand for car due to increase in petrol. Complementary goods की बात हो रही है कि पेट्रोल का प्राइस बढ़ने से कार की डिमांड घट रही है, तो इससे भी डिमांड कर्व में शिफ्ट आएगा। सिर्फ ऑप्शन नंबर फर्स्ट की वजह से कभी भी डिमांड कर्व में शिफ्ट नहीं आएगा, डिमांड कर्व में आपकी हमेशा क्या रहेगी, मूवमेंट रहेगी।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला है which among the following factor mention below will cause change in dynamic equilibrium, कि इनमें से कौन कौन से फैक्टर हैं जिसकी वजह से आपका जो डायनामिक इक्विलिब्रियम है उसमें चेंज हो सकता है। अब आपको ये पता होना चाहिए कि स्टैटिक और डायनामिक जो हमारे इक्विलिब्रियम होते हैं उनमें क्या फ़र्क होता है। स्टैटिक इकोनॉमिक्स की बात करें या स्टैटिक इक्विलिब्रियम की बात करें, ऐसी सिचुएशन जहाँ पर आपके जितने भी फैक्टर्स हैं उनमें जो मूवमेंट है वो रेगुलर हो रही है, जैसे आपकी इनकम का बढ़ना, डिमांड का घटना, जो रेगुलर फैक्टर्स हैं इनमें चेंज अगर होगा और जो आपका संतुलन आएगा वो आपका स्टैटिक कहलाएगा। डायनामिक मूवमेंट होती है जब अनसर्टेन कोई इवेंट होता है, कोई हैपनिंग होती है, जितने भी फैक्टर्स में चेंज होने की वजह से आपका संतुलन चेंज होता है। जैसे अचानक से किसी एक प्रोडक्ट की फैक्ट्री बिल्कुल बंद हो जाती है, मान लो पूरी इंडिया में चाइना के प्रोडक्ट को बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया जा रहा, तो एक तरह से वो एक अचानक से अनसर्टेन कोई इफेक्ट हुआ है टेक्नोलॉजी का, तो उसकी वजह से डिमांड टोटली चेंज हो जाना, तो ये डायनेमिक के अंदर आएगा क्योंकि इसके बारे में हमने सोचा नहीं था, ये अचानक से होने वाला एक इवेंट था। अब देखिए यहाँ पर डायनेमिक इक्विलिब्रियम में चेंज कब आएगा, जब प्राइस और इनकम चेंज होंगे सिर्फ नहीं, प्राइस, इनकम, टेक्नोलॉजी, आउटपुट, जब सभी फैक्टर्स में एकदम चेंज हो जाएगा तो आपका डायनेमिक जो इक्विलिब्रियम है जो इन सबसे जुड़ा हुआ है वो भी चेंज हो जाता है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का right answer option number second आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है the first person who made use of combination of Sensex of output and Sensex of income method for estimating national income in pre independence period in India. इनमें से क्वेश्चन में क्या बोला है कि वो पर्सन कौन है जिसने स्वतंत्रता से पहले नेशनल इनकम को मेज़र करने के लिए क्या यूज़ किया था, सेंसेक्स ऑफ आउटपुट का यूज़ किया था और सेंसेक्स ऑफ इन इनकम मेथड, इन दोनों को यूज़ करके उसने क्या किया था, हमारे जो नेशन की नेशनल इनकम का एस्टिमेशन किया था। तो आपको पता है सीधा वी के आर राव जो थे उन्होंने इस मेथड को यूज़ करके प्री इंडिपेंडेंस टाइम पीरियड में नेशनल इनकम को मेज़र किया था। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, given the price of two good. Question को ध्यान से पढ़िए, given the price of two good, दो गुड्स का प्राइस है, if an increase in consumer income, ठीक है, कंज्यूमर की इनकम जो है वो क्या हो जाती है, वो बढ़ जाती है।
बट जो कंज्यूमर है ना, demand for a commodity unaffected, लेकिन वो डिमांड में चेंज नहीं कर रहा, उसकी इनकम बढ़ जाती है लेकिन वो डिमांड नहीं बढ़ा रहा। तो इसका मतलब क्या है, वो गुड्स लग्जरी गुड है, इंफीरियर गुड है, none of the above good है, बेसिक नेसेसिटी गुड है। अब आप देखिए कंज्यूमर की इनकम बढ़ रही है लेकिन वो डिमांड को चेंज नहीं करता। इसका मतलब यही हुआ कि जो वो गुड्स कंज्यूम कर रहा है वो बेसिक गुड्स हैं, नेसेसिटी वाली गुड्स हैं, जहाँ पर प्रोडक्ट की जो डिमांड होता है इनइलास्टिक होती है, इनकम में चेंज होने पर भी वो किसी तरह से उसमें चेंज नहीं कर रहा। उसको जितने नमक की ज़रूरत है, जितने दूध की ज़रूरत है, इनकम के बढ़ने पर वो उसको नहीं बढ़ाता, वो उतना ही उसको रखता है। तो इसीलिए ये गुड्स हमारी कहलाएंगी बेसिक नेसेसिटी गुड्स। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है the unemployment rate by the level of education are highest among. Unemployment rate कहाँ पर सबसे ज़्यादा है? कि प्राइमरी जो शिक्षित बच्चे होते हैं वहाँ पर बेरोज़गारी ज़्यादा होती है, सेकेंडरी में जो शिक्षित बच्चे होते हैं वहाँ पर बेरोज़गारी सबसे ज़्यादा है, या ग्रेजुएट या अबव। आप लोगों को पता है कि हमारे इंडिया के अंदर जो बच्चे ग्रेजुएशन कर चुके हैं या फिर जो हायर एजुकेशन को जिन्होंने अचीव कर लिया है वो बच्चे बहुत ज़्यादा जो है क्या है अनएम्प्लॉयड है। ये वाले बच्चे तो प्राइमरी वाले बच्चे, सेकेंडरी वाले बच्चे अभी एजुकेशन ले रहे होते हैं तो ये तो अनएम्प्लॉयमेंट में काउंट नहीं होंगे। लेकिन जिन्होंने ग्रेजुएशन कर ली होती है, पोस्ट ग्रेजुएशन कर ली होती है, तो इंडिया के अंदर ये वाली अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका option number third right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला है which of the following is most economical source of power. सबसे ज़्यादा सस्ती बिजली का जो इकोनॉमिक सोर्स ऑफ पावर है वो क्या है? हाइड्रो है, सोलर है, थर्मल है, न्यूक्लियर है। अब अगर बात करें सबसे सस्ती आपकी कहलाएगी हाइड्रो, हाइड्रो पावर, जो, जो जल से बिजली बनती है वो आपकी सबसे सस्ती कहलाएगी। लेकिन सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें हमारे टोटल हंड्रेड परसेंट बिजली में से सबसे ज़्यादा जो है थर्मल कोयले से, इनसे हमारी बिजली बनती है, सबसे ज़्यादा हमारी बनती है थर्मल से, लेकिन सबसे सस्ती बनती है हाइड्रो से। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, हाइड्रियल जल विद्युत आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, अगले क्वेश्चन में बोला है the demand curve for under demonstration effect. Demonstration होता है देखा देखी, कि आपको वो प्रोडक्ट इसलिए चाहिए क्योंकि औरों के पास भी है, आपको दिखाने के लिए। तो वहाँ पर पूछा गया है कि डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट जो होता है प्रदर्शनकारी प्रभाव में मांग वक्र क्या होता है? अपवर्ड स्लोपिंग होता है, हॉरिजॉन्टल होता है, डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, नन ऑफ the above होता है। आप लोगों को पता है कि जब क्या होता है, डिमांड का लो अप्लाई नहीं होता, वो गुड्स आपकी डेमोन्स्ट्रेशन गुड्स ही होती है कि आप समाज में अपनी प्रतिष्ठा के लिए, स्वाभिमान के लिए, लोगों को दिखाने के लिए जब उस गुड्स का प्राइस, लग्जरी गुड्स में क्या होता है, प्राइस बढ़ जाता है, तो आप क्या करते हो, डिमांड को बढ़ा देते हो, और प्राइस कम हो जाता है तो आप डिमांड को कम कर देते हो बिकॉज ऑफ डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट। तो इसीलिए हमेशा याद रखना, डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट में आपका डिमांड कर्व अपवर्ड स्लोपिंग होता है और यहाँ पर लॉ ऑफ डिमांड जो है कभी भी अप्लाई नहीं होता। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एंटरप्रेन्योरशिप, जो उद्यमशीलता होती है, एक उद्यमी होता है, उसकी जो स्किल्स होती हैं, उसके पास जो वो नॉलेज होती है, वो क्या होती है? क्या वो वेरिएबल मानी जाती है लॉन्ग रन में कि आप कितना भी चेंज कर सकते हो उसमें, या वेरिएबल होती है शॉर्ट रन में एंड लॉन्ग रन में, या फिर लॉन्ग रन हो या शॉर्ट रन हो, उसकी जो स्किल्स हैं उसको वेरिएबल माना जाएगा। वेरिएबल का मतलब यहाँ पर क्या है कि उसकी स्किल्स में आप चेंज कर सकते हो। फर्स्ट ऑप्शन में है कि जो उसकी स्किल्स हैं वो आप लॉन्ग रन में चेंज कर सकते हो। सेकंड ऑप्शन में बोला है कि आप उसकी स्किल्स को शॉर्ट रन हो या long run according to situation change कर सकते हो। या थर्ड ऑप्शन में बोला है फिक्स इन शॉर्ट रन, या फिर उसकी जो स्किल्स हैं वो शॉर्ट रन में फिक्स होती हैं। फोर्थ ऑप्शन में बोला है fix in long run and short run. एक बात बताओ, जो एक उद्यमी होता है, एक एंटरप्रेन्योर होता है, जो उसके पास स्किल्स होती है, जो उसके पास उसकी एबिलिटी होती है, जो उसने कुछ एक्वायर किया होता है, उसकी जो स्किल्स होती है, चाहे वो लॉन्ग रन की बात हो शॉर्ट रन की बात हो, जो उसकी नॉलेज है वो उसके पास कांस्टेंट रहेगी। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि उसकी वो शॉर्ट रन में भी वो उसको यूज़ करता है, लॉन्ग रन में भी यूज़ करता है, तो वो लॉन्ग रन हो शॉर्ट रन हो उसकी स्किल्स हमेशा कांस्टेंट रहेंगी। आज हमने इसके 21 क्वेश्चन डिटेल में डिस्कस कर लिए हैं। दो या तीन वीडियो में हम सारे क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर लेंगे। आई होप सो आपको हर क्वेश्चन समझ आया होगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि जब आप सब्सक्राइब करते हो तो मुझे मोटिवेशन मिलती है कि और वीडियोस बनाऊं। अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं भी समझ आया तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन पेपर कराइए तो आप मुझे मेरी email ID economics by D D at the rate Gmail dot com पर मुझे क्वेश्चन पेपर मेल कर सकते हैं। ये वाला जो क्वेश्चन पेपर मैं आपको करा रही हूँ ये भी किसी ने मेल ही किया हुआ है, तो आपके पास अगर क्वेश्चन पेपर हैं तो आप मुझे मेल कीजिए, हम डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन पेपर्स को सोल्व करेंगे। Thank you so much for watching this.